हमारे सभी दर्शकों को सादर प्रणाम, जय श्री कृष्ण। आज के विषय को तो आपने जान ही लिया होगा। आज का हमारा विषय है विवाह में देरी का एक ऐसा कारण जिसे हम खोज नहीं पाते हैं, कुंडली में देख नहीं पाते हैं और विवाह में देरी होती रहती है, चाहे लड़का हो चाहे लड़की। तो आज मैं एक ऐसे योग के बारे में बताऊंगा कि सप्तम भाव पीड़ित नहीं है कुंडली का, सातवां भाव पीड़ित नहीं है, सप्तम भाव का स्वामी भी मित्र राशि पर है या उच्च राशि पर है, अच्छी स्थिति में है, पाप ग्रह के साथ नहीं है, फिर भी शादी में देरी हो रही है, इसका क्या कारण है? और बहुत अधिक देरी हो चुकी है, बत्तीस साल, तैंतीस साल या पैंतीस साल की आयु हो चुकी है। तो इस योग को जानने के लिए सिंपल सी स्थिति, सामान्य सी स्थिति आपको देखनी पड़ेगी। बहुत सामान्य तरीके से आप इसको समझ सकते हैं कुंडली देखकर। यहाँ पर आपको केवल लग्न कुंडली ही देखनी होगी। आपकी जो जन्म कुंडली है, जिसे लग्न कुंडली कहते हैं, डी वन चार्ट बोलते हैं, उसको खोलें और देखें। यहाँ पर आप चित्र से भी समझ सकते हैं। तो शनि, यहाँ पर शनि के बारे में जानकारी दे रहा हूँ। शनि विवाह में देरी का कारण बनता है। शनि सप्तम भाव में नहीं है और शनि की सप्तम भाव पर दृष्टि भी नहीं है, फिर भी विवाह में देरी हो रही है। यहाँ पर इस विषय को समझेंगे। तो आप यहाँ पर कुंडली देख रहे हैं। वैसे तो यदि कुंडली में ध्यान से समझें इस बात को, आप चाहें तो किसी पेपर पर भी नोट कर सकते हैं। शनि की तीसरी दृष्टि होती है, सातवीं दृष्टि होती है और दसवीं दृष्टि होती है। तीन प्रकार की दृष्टियां होती है शनि की, पूर्ण दृष्टि, तीसरी, सातवीं और दसवीं। शनि जहाँ पर बैठता है वहाँ से तीसरे भाव को देखेगा, जहाँ बैठता है वहाँ से, वहाँ से गिनना है। जैसे शनि लग्न में बैठा हुआ है, आप देखें इस कुंडली को, जो प्रथम भाव है वहाँ पर शनि है तो तीसरे भाव को देखेगा तीसरी दृष्टि से। प्रथम भाव, फिर दूसरा भाव, प्रथम भाव को भी गिनना है, जहाँ शनि बैठा हुआ उसको भी गिनना है, वहाँ से तीसरी दृष्टि तो तीसरे भाव पर पड़ेगी। लग्न में बैठा है शनि, लग्न में शनि बैठा हुआ तो सप्तम भाव को देखेगा तो विवाह में देरी होगी। लेकिन आज का योग अलग है। जैसे शनि पंचम भाव में बैठा हुआ, आप देखें ध्यान से, पांचवें भाव में शनि बैठा है, सातवें भाव को देख रहा है, तो यहाँ शनि की दृष्टि सातवें भाव पर है, लेकिन आज का विषय अलग है।
शनि पांचवें भाव में बैठा है, अपनी तीसरी दृष्टि से सातवें भाव को देख रहा है, लेकिन आज का योग अलग है। इस योग से भी विवाह देरी से होता है या बहुत समस्या रहती है। शनि की सप्तम भाव पर दृष्टि नहीं है। लग्न में पांचवें भाव में और दसवें भाव में शनि बैठा हुआ है तो लग्न में बैठा है तो सातवीं दृष्टि से सप्तम भाव को देखेगा, पांचवें भाव में बैठा हुआ तो तीसरी दृष्टि से सातवें भाव को देखेगा और दसवें भाव में बैठा हुआ है तो दसवीं दृष्टि से सातवें भाव को देखेगा। लेकिन यहाँ पर इन भावों में शनि नहीं है, शनि आपकी कुंडली में किसी अन्य भाव में है, तो वहाँ पर फिर विवाह में देरी क्यों होगी, उसका क्या कारण है, उसको आज जानेंगे। एक छोटा सा योग है। सबसे पहले आप यह देखें कि आपकी कुंडली में सप्तम भाव में कोई पाप ग्रह नहीं है, तो फिर शादी में देरी क्यों हो रही है? तो फिर आपको यह देखना पड़ेगा कि सप्तम भाव का स्वामी कहाँ बैठा है। अब मान लीजिए सप्तम भाव का स्वामी जिस किसी भाव में बैठा हुआ है, सिंपल सा सूत्र है, सातवें भाव में जो राशि लिखी हुई है, सप्तम भाव के स्वामी को कैसे देखेंगे? राशि के स्वामी को जानना है। जैसे मेष राशि का स्वामी मंगल होता है, वृषभ का शुक्र, मिथुन का बुध, कर्क का चंद्रमा, सिंह पाँच नंबर का सूर्य, छः नंबर कन्या का स्वामी बुध ग्रह, सात नंबर तुला राशि का स्वामी शुक्र, आठ नंबर वृश्चिक राशि का स्वामी मंगल, नौ नंबर और बारह नंबर धनु और मीन राशि का स्वामी गुरु, मकर और कुंभ राशि का स्वामी शनि होता है। तो सप्तम का स्वामी शनि है तो अलग स्थिति है, लेकिन सप्तम का स्वामी शनि नहीं है, अन्य कोई ग्रह है और वह ग्रह कुंडली में कहीं पर भी बैठा हुआ है, लेकिन उस पर शनि की दृष्टि पड़ जाए तो ऐसी स्थिति समस्या देने वाली होती है। अब इसको कैसे समझेंगे? जैसे मान लीजिए किसी व्यक्ति की, कोई भी व्यक्ति है, उसकी कन्या लग्न की कुंडली है, आप चित्र से भी समझ सकते हैं। कन्या लग्न की कुंडली है, सप्तम का स्वामी कौन होगा? सप्तम में बारह का अंक लिखा हुआ है और सप्तम का स्वामी बैठा हुआ है दसवें भाव में। कहाँ पर बैठा हुआ है? मिथुन राशि पर दसवें भाव में बैठा हुआ है गुरु। लेकिन शनि कहाँ बैठा हुआ है? चौथे भाव में। शनि की सीधी सातवीं दृष्टि गुरु पर पड़ रही है। या शनि आठवें भाव में बैठा हुआ है तब भी अपनी तीसरी दृष्टि से गुरु को देख रहा है। तो इस प्रकार की स्थिति को समझना है। शनि की दृष्टि कहीं से भी सप्तम भाव पर पड़ रही हो तब विवाह में देरी होती ही है। लेकिन आज का विषय क्या है? सप्तम भाव का जो भी स्वामी है वह कुंडली में कहाँ पर बैठा हुआ है, उस पर शनि की दृष्टि है तो फिर विवाह में देरी का योग बनता है। अब इसको और ज़्यादा सटीकता से देखें तो शनि की अगर अंतर्दशा भी चल रही है तो स्थिति और ज़्यादा वहाँ पर समस्या वाली हो जाती है, देरी वाली स्थिति हो जाती है। अब यहाँ पर उपाय क्या करें? तो शनि की दृष्टि से यह योग बन रहा है, शनि की दृष्टि से विवाह में देरी हो रही है तो ऐसी स्थिति में शनि के दान कर सकते हैं, शनि के मंत्रों का जाप भी आप कर सकते हैं। ओम शम शनिश्चराय नमः, वैदिक मंत्र शनि के हैं, उनके जाप भी आप पंडित द्वारा करवा सकते हैं। शनि के उपाय जितने ज़्यादा से ज़्यादा करेंगे आपको लाभ मिलेगा। और विशेषकर यदि आप वृद्ध लोगों की सेवा करते हैं, बूढ़े लोगों की सेवा करते हैं, या घर के बाहर जब भी आप निकलते हैं कोई ऐसा व्यक्ति मिले जिसके हाथ पैर नहीं हैं या अपंग है, ऐसे व्यक्ति की सेवा करने से भी लाभ मिलता है, उसको भोजन देने से भी लाभ मिलता है। तो शनि का यह प्रयोग करें, इससे आपको लाभ मिलेगा। और यह स्थिति भी देखना बहुत ज़रूरी है कि सप्तम भाव का जो स्वामी है, शनि लग्न में नहीं है, पांचवें भाव में नहीं है, शनि दसवें भाव में नहीं है, अन्य किसी भाव में बैठा हुआ है, लेकिन सप्तम भाव के स्वामी पर दृष्टि डाल रहा है, यह भी एक योग है और इस योग के प्रभाव से शादी में देरी होती है। हमने ऐसी कई कुंडलियाँ देखी है, वहाँ पर इस प्रकार की स्थिति बन रही है। सप्तम भाव पीड़ित नहीं है, सप्तम भाव में कोई ग्रह नहीं है, सप्तम भाव का स्वामी भी पीड़ित नहीं है, उसके साथ में भी कोई राहु या केतु या कोई ऐसा ग्रह नहीं है, या सप्तम भाव का स्वामी भी अस्त नहीं है, सप्तम भाव का स्वामी नीच राशि पर भी नहीं है, सप्तम भाव का स्वामी शत्रु राशि पर भी नहीं है, लेकिन फिर भी समस्या आ रही है। तो इस विषय को समझना भी बहुत ज़रूरी है। और वैसे समय रहते प्रयास करते हैं तो ठीक रहता है। और आज के समय में शादी में देरी का कारण, सबसे बड़ा कारण शिक्षा है या नौकरी भी है। नौकरी अच्छी नहीं लगती है तब तक व्यक्ति प्रयास करता रहता है और उसके कारण विवाह में देरी होती है। तो यहाँ पर विवाह नहीं करना है तो सबसे पहले कहीं न कहीं रिश्ता तो अवश्य ढूंढ लें। मैं विवाह दो साल तीन साल बाद करें, लेकिन अगर रिश्ता अगर पक्का हो जाता है तो फिर समस्या नहीं रहती है। अगर रिश्ता भी पक्का नहीं हुआ है और फिर एक आयु बहुत अधिक होने के बाद फिर रिश्ता आप ढूंढते हैं तो फिर वहाँ मिलान देखना, फिर रिश्ता पक्का होना, सारी प्रक्रिया लंबी हो जाती है और फिर वहाँ फिर एकदम शादी जल्दबाजी में करते हैं तब भी समस्या रहती है। आजकल रिश्ता बिना सोचे समझे आप कहीं अलग शहर में देखते हैं जहाँ जान पहचान नहीं है, वहाँ पर भी फिर समस्या बढ़ जाती है। तो इन सारी बातों पर ध्यान देना होता है। और यह जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो अधिक से अधिक इस विषय को शेयर करेंगे तो अन्य लोग भी लाभान्वित अवश्य होंगे। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण।